दोस्तों, आपके YouTube channel Endless Study Center में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि चैनल के द्वारा UP TET, CTET, Super TET एवं किसी भी प्रदेश स्तरीय शिक्षक पात्रता परीक्षा एवं शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी को करवाई जाती है। तो जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो वह चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि उसे डेली का नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे। तो आइए आज हम सभी हिंदी की 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज़ के पार्ट टू को देखते हैं। और जिसने भी अभी पार्ट वन की सीरीज़ को ना देखा हो हिंदी के तो वह देख लेगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को प्रोवाइड करवा दूंगी। तो आइए हम सभी अपने प्रश्नों की सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। आज की सीरीज़ का हमारा पहला प्रश्न है, यथाशक्ति में समास है। फर्स्ट ऑप्शन है आपका अव्ययीभाव, सेकंड ऑप्शन है तत्पुरुष, थर्ड ऑप्शन है आपका द्विगु और फोर्थ ऑप्शन है आपका कर्मधारय। तो यथाशक्ति यानी शक्ति के अनुसार या सामर्थ्य के अनुसार में अव्ययीभाव समास होगा, इसलिए हमारा फर्स्ट ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें कौन सा शब्द तद्भव है? आपसे इसमें तद्भव शब्द को पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है मधुप, सेकंड ऑप्शन है भ्रमर, थर्ड ऑप्शन है मधुकर और फोर्थ ऑप्शन है भंवरा। तो देखिए मधुप, भ्रमर और मधुकर ये तीनों ही तत्सम शब्द हैं और भंवरा जो शब्द है वह तद्भव है, तो हमारा फोर्थ ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मुदरी का तत्सम रूप है। इसमें आपसे मुदरी का तत्सम रूप पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है मुद्री, सेकंड ऑप्शन है मुंदरी, थर्ड ऑप्शन है मुद्रिका और फोर्थ ऑप्शन है मुद्रिका। तो इसमें फोर्थ ऑप्शन मुद्रिका सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है अशोक के फूल, सेकंड ऑप्शन है कुटज, थर्ड ऑप्शन है विचार प्रवाह और फोर्थ ऑप्शन है वृत्त और विकास। तो इसमें वृत्त और विकास हजारी प्रसाद द्विवेदी का निबंध नहीं है। बाकी अशोक के फूल, कुटज और विचार प्रवाह ये तीनों ही हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध हैं। आइए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। परमाल रासो किसके द्वारा रचित है? फर्स्ट ऑप्शन है नल सिंह, सेकंड ऑप्शन है नरपति नाला, थर्ड ऑप्शन है चंदबरदाई और फोर्थ ऑप्शन है जगनिक। तो परमाल रासो जगनिक द्वारा रचित है, तो हमारा लास्ट ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। फर्स्ट ऑप्शन है अंतरराष्ट्रीय, सेकंड ऑप्शन है अंतरराष्ट्रीय और थर्ड ऑप्शन है अंतरराष्ट्रीय और फोर्थ ऑप्शन है अंतरराष्ट्रीय। तो देखिए इसमें फर्स्ट और थर्ड ऑप्शन दोनों सही होगा। और देखिए इसमें जो सेकंड ऑप्शन है उसमें रा की <clears throat> अंतरराष्ट्रीय में रा की मात्रा को लगाया जाता है, ना कि रा को लिखा जाता है। और लास्ट ऑप्शन में अंतरराष्ट्रीय लिखा है। तो इसमें हमारा फर्स्ट और थर्ड दोनों ही ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आगे कुआँ पीछे खाई का अर्थ है। इसमें एक मुहावरा आपसे पूछा गया है, आगे कुआँ पीछे खाई, तो इसका आपसे अर्थ पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है चारों तरफ जल ही जल होना, सेकंड ऑप्शन है रास्ते का बंद होना, थर्ड ऑप्शन है दोनों ओर मुसीबत और फोर्थ ऑप्शन है बीच से निकल भागना। तो आगे कुआँ पीछे खाई का अर्थ होता है दोनों ओर मुसीबत, यानी थर्ड ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आदिकाल के लिए सॉरी रामचरितमानस की भाषा क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है अवधी, सेकंड ऑप्शन है ब्रिज, थर्ड ऑप्शन है खड़ी बोली और फोर्थ ऑप्शन है भोजपुरी। तो इसमें आपसे पूछा गया है रामचरितमानस की भाषा को, तो रामचरितमानस में अवधी भाषा का प्रयोग हुआ है, तो हमारा ए ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आदिकाल के लिए वीर गाथा काल नाम किसने प्रस्तावित किया? फर्स्ट ऑप्शन है doctor Ram Kumar Verma, second option है महापंडित राहुल सांकृत्यायन, थर्ड ऑप्शन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल और फोर्थ ऑप्शन है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो आदिकाल के लिए वीर गाथा काल आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रस्तावित किया था, तो हमारा थर्ड ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें आपसे पूछा गया है आप उत्कर्ष का शब्द का विलोम लिखिए। आपसे इसमें उत्कर्ष का विलोम पूछा गया है। फर्स्ट ऑप्शन है पतन, सेकंड ऑप्शन है अपकर्ष, थर्ड ऑप्शन है अपभ्रष्ट और फोर्थ ऑप्शन है विकर्ष। तो उत्कर्ष का विलोम अपकर्ष होता है, तो हमारा सेकंड ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आनंद कादम्बनी के संपादक कौन थे? फर्स्ट ऑप्शन है बाबू महादेव सेठ, सेकंड ऑप्शन है चंद्रधर शर्मा गुलेरी, थर्ड ऑप्शन है बंदरी नारायण चौधरी प्रेमघन और फोर्थ ऑप्शन है अंबिका प्रसाद व्यास। तो बंदरी नारायण चौधरी प्रेमघन ही आनंद कादम्बनी के संपादक थे, तो हमारा थर्ड ऑप्शन सही होगा। आइए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। श्रृंगार रस का स्थायी भाव है। फर्स्ट ऑप्शन है हास, सेकंड ऑप्शन है रति, थर्ड ऑप्शन है क्रोध और फोर्थ ऑप्शन है उत्साह। तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति होता है, इसलिए हमारा सेकंड ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में तद्भव शब्द है, इसमें आपसे तद्भव शब्द को पूछा गया है। भ्रमर, अग्नि, मस्तक, मछली। तो देखिए भ्रमर, अग्नि, मस्तक, ये तीनों ही शब्द आपके तत्सम शब्द हैं। जो मछली शब्द है वह आपका तद्भव शब्द है, तो इसका सही उत्तर लास्ट ऑप्शन होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? फर्स्ट ऑप्शन है चौबीस, सेकंड ऑप्शन है सोलह, थर्ड ऑप्शन है ग्यारह और फोर्थ ऑप्शन है तेरह। तो देखिए चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं, तो हमारा बी ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। तेरी बरछी ने बर छीने हैं खलन के, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? फर्स्ट ऑप्शन है रूपक, सेकंड ऑप्शन है अनुप्रास, थर्ड ऑप्शन है श्लेष और फोर्थ ऑप्शन है यमक। तो इसमें यमक अलंकार होगा। तेरी बरछी ने बर छीने हैं, तो देखिए इसमें बर शब्द की आवृत्ति दो बार हुई है, जिसका दो विभिन्न अर्थ है, इसलिए इसमें यमक अलंकार होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंधेर नगरी के लेखक हैं। फर्स्ट ऑप्शन है प्रताप नारायण मिश्र, सेकंड ऑप्शन है हरि कृष्ण प्रेमी, थर्ड ऑप्शन है भारतेंदु हरिश्चंद्र और फोर्थ ऑप्शन है राम कुमार वर्मा। तो अंधेर नगरी के लेखक भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं, इसलिए हमारा थर्ड ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मृगावती किसकी रचना है? उस्मान फर्स्ट ऑप्शन है आपका, सेकंड ऑप्शन है मंझन, थर्ड ऑप्शन है कुटुबन और फोर्थ ऑप्शन है जायसी। तो मृगावती कुटुबन की रचना है, इसलिए हमारा थर्ड ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन द्वारा देखते हैं हम लोग। जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके, फर्स्ट ऑप्शन है आत्म साक्षात्कार, सेकंड ऑप्शन है स्वनाभूति और थर्ड आपका ऑप्शन है अनिर्वचनीय और फोर्थ ऑप्शन है रहस्य। तो जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके उसके लिए सही शब्द होगा अनिर्वचनीय। तो हमारा थर्ड ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आचरण की सभ्यता किसका निबंध है? फर्स्ट ऑप्शन है महावीर प्रसाद द्विवेदी, सेकंड ऑप्शन है सरदार पूर्ण सिंह, थर्ड ऑप्शन है रामचंद्र शुक्ल और फोर्थ ऑप्शन है पदम सिंह। तो आचा आचरण की सभ्यता सरदार पूर्ण सिंह का निबंध है, तो हमारा सेकंड ऑप्शन सही होगा। आइए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। भूषण किस काल के कवि हैं? इसमें पूछा है कि जो भूषण जी थे वो किस काल के कवि थे? फर्स्ट ऑप्शन है वीर गाथा काल, सेकंड ऑप्शन है भक्ति काल, थर्ड ऑप्शन है रीति काल और फोर्थ ऑप्शन है आदि काल। तो भूषण जो है थे वे रीति काल के कवि थे, तो हमारा थर्ड ऑप्शन सही होगा। I hope आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आप सभी अपने व्हाट्सएप और एफबी ग्रुप में शेयर कर दीजिए। Thanks for watching दोस्तों, thank you.